तो डाइलेक्ट्रिक्स से संबंधित एक और विषय है और जिसको हम लोग कहते हैं डिस्प्लेसमेंट फील्ड। तो आज उसकी थोड़ी चर्चा करेंगे। डिस्प्लेसमेंट, तो अगर डाइलेक्ट्रिक है तो फिर हम लोग कहते हैं कि उसमें पोलराइजेशन हो सकता है और electric field तो होता ही होता है सभी जगह पे। तो हम लोग एक वेक्टर डिफाइन करते हैं डी, जिसको डिस्प्लेसमेंट वेक्टर कहते हैं, और वो है एप्सिलॉन नॉट इंटू ई और प्लस पी। तो अगर कोई डायलेक्ट्रिक है और किसी पॉइंट पर पोलराइज्ड है और किसी पॉइंट पर उसका पोलराइजेशन वहाँ पे पी है, तो उस पॉइंट पर जो टोटल electric field है वो यहाँ पे देख रहे हैं और वहाँ जो पी है वो यहाँ पे देख रहे हैं, और वो मिला करके ये वेक्टर बनाते हैं जिसको कहते हैं डिस्प्लेसमेंट एट that point. इस पॉइंट पर डिस्प्लेसमेंट वेक्टर ये इतना है। अब इसको डिस्प्लेसमेंट क्यों कहते हैं मुझको ठीक से अंदाज़ा नहीं है इसका, हिस्ट्री में जाना पड़ेगा कि डिस्प्लेसमेंट नाम क्यों पड़ा है इसका। शायद पोलराइजेशन होता है उस समय में कुछ इलेक्ट्रॉन क्लाउड्स का डिस्प्लेसमेंट होता है, वहाँ से कोई Relation है या क्यों है पता नहीं, लेकिन नाम तो नाम है, बस नाम मात्र के लिए इसको ध्यान में रखेंगे कि इसको डिस्प्लेसमेंट फील्ड कहते हैं। लेकिन ये क्वांटिटी बड़ी यूज़फुल है, ये क्वांटिटी बहुत यूज़फुल है और इस कारण से इसको हम लोग पढ़ते हैं। तो एक एग्जाम्पल लेते हैं कि जैसे कैपेसिटर प्लेट है, मान लें हमारे पास कैपेसिटर है और उस कैपेसिटर के जो दो प्लेट्स हैं उस पर प्लस और माइनस चार्जेस है, चार्ज्ड कैपेसिटर है। तो ये चार्जेस हैं यहाँ पे, ये जो surface charge density है वो सिग्मा है, प्लस सिग्मा यहाँ पे और माइनस सिग्मा यहाँ पे। और कोई एक डायलेक्ट्रिक स्लैब है उसी तरीके की, प्लेन पैरेलल कैपेसिटर मैंने लिया है, तो बड़ा सा इसका surface एरिया हमने लिया हुआ है, यहाँ पर भी यहाँ पर भी, और वैसा ही बड़ा सा surface एरिया इस का भी लिया हुआ है। ये डायलेक्ट्रिक स्लैब है, ये डायलेक्ट्रिक का स्लैब है। तो चूँकि यहाँ पे पॉजिटिव चार्जेस हैं, यहाँ नेगेटिव चार्जेस हैं, तो electric field होगा और वो electric field यहाँ इस डायलेक्ट्रिक स्लैब की जगह पर भी होगा। उस electric field के कारण से इलेक्ट्रॉन क्लाउड्स शिफ्ट होंगे, या अगर परमानेंटली वहाँ डायपोल मोमेंट्स हैं तो वो रोटेट करेंगे, और कुल मिलाकर के ये पोलराइज्ड हो जाएगा, पोलराइजेशन हो जाएगा, और वो पोलराइजेशन जो है वो पोलराइजेशन वेक्टर पी बन जाएगा इसके अंदर में।
तो अब अगर हम इसका, इस चीज़ को कंस्ट्रक्ट करने की कोशिश करें epsilon naught E plus P को, यहाँ, यहाँ और यहाँ, तो अगर ये नहीं होता तो कोई झंझट ही नहीं था, डी बराबर एप्सिलॉन नॉट ई कहते हम। अब जो है हम इसके प्रेजेंस में भी बात वही रह जाएगी। ये पॉइंट ए कह लें, ये बी कह लें और सी कह लें। तो हम डी एट ए निकालने की पहले कोशिश करें, डी एट ए, इस पॉइंट पे डी निकालने की कोशिश करें तो क्या होगा डी एट ए, तो एप्सिलॉन नॉट ई और प्लस पी, और याद रखिए ये कंडक्टर है, ये कंडक्टर है, कैपेसिटर के प्लेट्स जो हैं कंडक्टर है, और कंडक्टर के surface पे अगर चार्ज सिग्मा है और उसके आप बाहर, ठीक बाहर अगर आप पॉइंट लेते हैं तो इररेस्पेक्टिव ऑफ कि दुनिया में और कौन से चार्ज हैं और कहाँ हैं आसपास, यहाँ चार्जेस आ जाएंगे, वहाँ चार्जेस आ जाएंगे, यहाँ चार्जेस हैं, उन सबका मिला के जो कंबाइंड इफेक्ट है वो कंबाइंड इफेक्ट है कि यहाँ जो electric field है वो, वो सिग्मा बाई एप्सिलॉन नॉट इतना है, जो भी डायरेक्शन उसका है। अगर कंडक्टर है तो ये सिर्फ इसके कारण से फील्ड नहीं है, इसके कारण से ही केवल फील्ड होता है तो sigma by two epsilon naught हम लोग लिखते हैं। सिग्मा बाई एप्सिलॉन नॉट इसीलिए लिख रहे हैं कि बाकियों के सबके कारण से मिला करके और ये सिग्मा बाई एप्सिलॉन नॉट है। इन जनरल अगर कोई मेटल का ऐसा कंडक्टर का surface है तो उसके जस्ट बाहर हम कहते हैं, लेकिन यहाँ चूंकि इन्फिनिट बड़ा प्लेन कंडक्टर हम लोग मान के चल रहे हैं इसलिए जस्ट बाहर नहीं होकर थोड़ा और भी बाहर हो तो भी ये बात चलती है। तो ये इतना। और पी जीरो, ए पॉइंट पर पी जीरो डायइलेक्ट्रिक मटेरियल ही नहीं है यहाँ पे, जब मटेरियल ही नहीं है तो डायपोल मोमेंट होने का, पोलराइजेशन होने का कोई मतलब नहीं है। तो ये इतना, और इसलिए ये है सिग्मा, सिग्मा, जस्ट सिग्मा, क्योंकि ई की जगह आप रखेंगे सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट, इस एप्सिलॉन नॉट से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिग्मा बन जाएगा, पी जीरो है इसलिए ये सिग्मा। और यही बात सी पॉइंट पर भी होगी। अगर आप सी पॉइंट पर भी करेंगे तो यही लॉजिक भी चलेंगे सारे। यहाँ पे माइनस सिग्मा का चार्ज कंडक्टर के ऊपर है, surface charge density minus sigma, इसलिए नेट फील्ड जो रिजल्टेंट फील्ड होगा वो यहाँ पे माइनस यानी जो भी डायरेक्शन है उसका, और सिग्मा बाई एप्सिलॉन नॉट इतना होगा, कोई पोलराइजेशन नहीं है इसलिए ये इतना रहेगा। तो ये भी सिग्मा। अब आ जाइए अंदर, अंदर का क्या हालत है, D at, D at B, B point पर आ जाइए।
यहाँ पर जो electric field है और जो पोलराइजेशन है उसको आप मिला करके देखें। यहाँ जो surface charge density आएगी वो देखें, ये electric field ऐसा है और इसलिए जो यहाँ पर हमारा पोलराइजेशन आ रहा है वो इस दिशा में है। इसलिए यहाँ अगर आप देखेंगे आउटवर्ड नॉर्मल करेंगे तो इस तरफ को जाएगा एन और पी इधर है, इसलिए यहाँ जो surface charge density होने वाली है पी डॉट एन कैप, और वो हो गई हमारी जस्ट माइनस पी। यहाँ पर ये माइनस पी है, यहाँ जो चार्जेस हैं, charge density है, surface charge density, वो आई माइनस पी। और इसी तरह से यहाँ देखेंगे तो जो नॉर्मल खींचेंगे एन वो इधर को खींचेंगे और जो पी है वो भी इधर को ही है यहाँ पे, और इसलिए यहाँ जो charge density आएगी वो आएगी ऐसा प्लस पी। अब electric field देखिए, अब हम इस पॉइंट पर electric field निकालने के लिए हमारे पास में अब चार charge distribution है, एक, दो, तीन और चार। वहाँ हमने इसकी परवाह नहीं की थी, जब हम यहाँ फील्ड निकाल रहे थे तो हमने इसकी परवाह नहीं की थी क्योंकि ये इसके ठीक सामने का पॉइंट था। अब ये इसके भीतर का पॉइंट है तो हम इसकी थोड़ी परवाह कर रहे हैं, लेकिन आप परवाह करने के बाद भी देखिएगा क्या होता है। जो electric field आप लिखेंगे अब, जो electric field आप लिखेंगे अब, वो electric field कईयों के कारण से है, इस प्लस सिग्मा के कारण, सिर्फ इस प्लस सिग्मा के कारण से। क्या? Sigma by two epsilon naught. किधर पॉजिटिव चार्ज है, इस पॉइंट पर देख रहे हैं, नीचे की तरफ, नीचे की तरफ है। इसके कारण से देखिए sigma by two epsilon naught किधर, नीचे की तरफ, ये हो गया। इस नेगेटिव चार्ज के कारण से देखिए, इस नेगेटिव चार्ज के कारण से ये यहां है, ये surface charge density है P नेगेटिव, तो नेगेटिव है तो चार्जेस की तरफ, यानी यहाँ जो electric field इसके कारण से है वो ऊपर की तरफ, कितना ऊपर की तरफ है, और वो है P by two epsilon naught. ये surface charge density है, ये जो निकल रही है क्या निकल रही है, ये सिग्मा बी निकल रहा है, ये surface charge density है। तो P surface charge density इस एरिया पे है, यहाँ पे आप उसके कारण से फील्ड देख रहे हैं तो P by two epsilon naught ऊपर की तरफ, तो ये हो गया ऊपर की तरफ। और उसके बाद फिर इसके कारण से, ये जो यहाँ प्लस पी है उसके कारण से भी ऊपर की तरफ, ये क्या लिखेंगे हम, ये P by two epsilon naught, ये भी ऊपर की तरफ। चारों के कारण से मैंने फील्ड्स लिख लिए, ये इतना, और plus P, plus P, P किधर, ये वाला P, ये वाला P अब लिख रहे हैं, ये P किधर है, ये P नीचे की तरफ है, तो P नीचे की तरफ।
इस एप्सिलॉन नॉट से सारे एप्सिलॉन नॉट को ख़त्म कर दीजिए। और अब देखिए यहाँ से आ रहा है नीचे की तरफ sigma by two plus sigma by two, sigma आया यहाँ से। यहाँ देखिए पी बाई टू ऊपर, पी बाई टू ऊपर और पी नीचे, पी बाई टू ऊपर, पी बाई टू ऊपर और पी नीचे, मिलके सब खत्म हो गए और यही सिग्मा केवल बच गया, इक्वल टू सिग्मा। तो ए पॉइंट पर जो डी का वैल्यू है वो सिग्मा है, सी पॉइंट पर जो डी का वैल्यू है वो सिग्मा है, और डाइइलेक्ट्रिक स्लैब के भीतर भी जो डी का वैल्यू है वो भी सिग्मा है। तो डाइइलेक्ट्रिक के ऊपर चार्जेस आ गए हैं, surface चार्जेस आ गए हैं, उनसे कोई मतलब नहीं है, उनसे कोई मतलब नहीं है। ये डी को सिर्फ मतलब है किससे? सिग्मा से, फ्री charge density से। ये बाउंड charge density है, ये बाउंड charge density है और ये फ्री charge density है, बैटरी से ला करके हमने इस पर बिठाया हुआ है। तो डी जो है कहीं ना कहीं फ्री चार्ज से ज़्यादा इंटीमेटली रिलेटेड है और बाउंड चार्ज है भी तो एटलीस्ट कुछ सिमेट्रिकल परिस्थितियों के अंदर में वो डी को इफेक्ट नहीं करते हैं, electric field को इफेक्ट करते हैं, लेकिन वो डी को इफेक्ट नहीं करते हैं। तो ऐसा डी का की प्रवृत्ति है। हम लोगों ने गॉस लॉ की बात की थी, Gauss's law, divergence of E is equal to rho by epsilon naught, और इसी का Integral form फिर बनाया था E dot D A on a closed surface is equal to charge enclosed divided by epsilon naught. यहाँ जो ये charge density है ये टोटल charge density है वहाँ, और ये total charge density bound charges से भी आ सकती है और फ्री चार्जेस से भी आ सकती है। हमें टोटल नेट लिखना है, नेट charge density कितनी है। इसी तरह ये जो इनक्लोज चार्ज है ये बाउंड चार्ज भी हो सकता है और फ्री चार्ज भी हो सकता है, दोनों कंबाइंड टोटल कितना चार्ज इनक्लोज्ड है वो ये है। अब ये Gauss's law को हम लोग इस डिस्प्लेसमेंट डी के टर्म्स में लिखने की कोशिश कर रहे हैं अभी।
तो ये जो रो है, divergence of E is equal to rho, ये रो बी भी हो सकता है, रो एफ भी हो सकता है बाई एप्सिलॉन नॉट। अगर डायइलेक्ट्रिक है और डायइलेक्ट्रिक के अंदर में पोलराइजेशन हो गया है और वो पोलराइजेशन यूनिफॉर्म भी नहीं है और उसका divergence भी ज़ीरो नहीं है, divergence ऑफ पी जो है वो ज़ीरो नहीं है, तो वैसी हालत में हमें volume bound volume charge density मिल सकती है। या surface भी है, अगर डायइलेक्ट्रिक का surface है और उस surface पर चार्जेस आ गए हैं तो उस surface charge density को भी Dirac delta function का इस्तेमाल करके volume charge density हम बना सकते हैं और वो volume charge density हम फिर divergence के रूल के अनुसार उसको मैच करा सकते हैं। तो ऐसा लिख सकते हैं हम इन जनरल। और जो रो बी है ये है माइनस divergence ऑफ पी, तो इसको ऐसा लिख सकते हैं प्लस रो एफ और बाई एप्सिलॉन नॉट। इस एप्सिलॉन नॉट को यहाँ गुना कर दीजिए, epsilon naught into divergence of E is equal to minus divergence of P plus free charge density. ये सिर्फ फ्री चार्जेस की डेंसिटी है, वहां पे बाउंड चार्ज भी पड़े हैं, लेकिन अब जो ये एफ लिखा जा रहा है, रो एफ लिखा जा रहा है, ये जो लिखा जा रहा है ये फ्री चार्जेस की डेंसिटी है। और इसको आप इधर ले आए, एप्सिलॉन नॉट को इसके साथ कर लें, divergence of epsilon naught E, ये इसको लिख लिया हमने और इसको हम इधर ला रहे हैं तो इधर आके माइनस का प्लस हो गया है, divergence बाहर है, ये ऐसा प्लस बन जाएगा, प्लस पी बन जाएगा यहाँ पे, और इस साइड में बचेगा रो एफ, यानी divergence of D is equal to rho F. तो जैसे divergence ऑफ ई बराबर total charge density divided by epsilon naught है, उसी प्रकार से divergence ऑफ डी बराबर फ्री चार्ज डेंसिटी वहां उस पॉइंट पर कितनी है वो यहाँ पर है। तो ये हमारे Gauss's law का दूसरा प्रकार है, ये ये दूसरा प्रकार है, इसी से निकाल करके लाया हूँ, इसी से निकाल करके लाया हूँ, कोई अलग रूल नहीं है ये। लेकिन आप चाहें तो सिर्फ फ्री चार्ज डेंसिटी के टर्म्स में इसको लिख सकते हैं, क्योंकि फ्री चार्जेस होते हैं उनको हम कंट्रोल करते हैं, हम बैटरी से चार्ज डालते हैं वगैरह, और जो बाउंड चार्जेस होते हैं वो डायइलेक्ट्रिक पोलराइज हो गया और चार्जेस आ गए तो उस पर हमारा कंट्रोल उतना नहीं होता है। हम मनचाहा रो बी पैदा करना ज़्यादा कठिन है, मनचाहा रो एफ पैदा करना उसकी अपेक्षा ज़्यादा आसान है। तो अगर हम केवल फ्री चार्ज के टर्म्स में Gauss's law लिखना चाहें, रो बी का चूंकि हमें पता नहीं है, तो हमको इस डी के साथ उसको हम लिख सकते हैं और करस्पॉन्डिंगली इसका भी हम ये Integral form ले सकते हैं, डी डॉट डी ए किसी क्लोज surface पर, और वो क्या हो जाएगा, केवल फ्री चार्ज को देखिए, फ्री चार्ज इनक्लोज्ड, उस वॉल्यूम में अगर कोई बाउंड चार्ज है तो इग्नोर कर दीजिए उसको, सिर्फ फ्री चार्ज को देखिए, this that's it. Epsilon naught भी लगाने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि एप्सिलॉन नॉट इसके अंदर में ऑलरेडी आ जाता है। तो ऐसा करके हम लोग ये Gauss's law को भी इसमें लिख सकते हैं। अब हम लोग एक एग्जाम्पल लेते हैं, एक सवाल बनाते हैं जिनमें कि इन चीज़ों की थोड़ी सी और प्रैक्टिस करते हैं। तो पहले जगह बना लें। तो सवाल हम लोग ऐसे लिख रहे हैं कि हमारे पास में एक spherical डायलेक्ट्रिक मटेरियल है, linear dielectric material, radius R है, और सेंटर पे एक फ्री चार्ज मैंने उसमें एम्बेड कर दिया है। ये फ्री चार्ज क्यू हमने उसको सेंटर पर एम्बेड कर दिया है। So a free charge Q is placed at the center of, of a spherical dielectric, और कैसा डायलेक्ट्रिक है तो Linear डायलेक्ट्रिक है विथ इलेक्ट्रिक ससेप्टिबिलिटी काई ई, और रेडियस उसका कैपिटल आर है। Radius of the sphere is capital R. ये तो ये पूरा डायलेक्ट्रिक का स्फीयर है और हमने किसी तरह से इसके अंदर ये क्यू चार्ज इंजेक्ट कर दिया है, घुसा के छोड़ दिया है, और हम अश्यूम कर रहे हैं कि वो क्यू चार्ज खुद बहुत थोड़ी जगह ले रहा है, इसलिए हम ये उसकी, उसकी चर्चा नहीं कर रहे हैं कि यहाँ पर कितनी जगह के बाद से डायलेक्ट्रिक शुरू हो रहा है, लेकिन आप बिल्कुल कर सकते हैं उसकी चर्चा। और अब हमें क्या चाहिए, find D E P and rho B at all places. तो हर जगह पे, हर जगह पे, इसके अंदर, इसके बाहर, इसके अंदर भी, इसके बाहर भी, मुझे ये सारी चीज़ें चाहिए। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं इस डी के लिए, पहला डी के लिए।
तो जिस पॉइंट पर मुझे ये डी का वैल्यू चाहिए वो पॉइंट इस स्फीयर के अंदर भी हो सकता है, बाहर भी हो सकता है। वहाँ से हम एक spherical surface खींचेंगे और उसके ऊपर हम गॉस लॉ का इस्तेमाल करेंगे। तो अगर यहाँ है, हम बाहर में हैं, तो हम ऐसा एक spherical surface बनाएंगे कंसेंट्रिक। तो R greater than capital R के लिए अगर हम काम कर रहे हैं तो हम ऐसा एक spherical surface बनाएंगे और उस पर इस्तेमाल करेंगे किसका? गॉस लॉ का। क्या है Gauss law? D dot D A on a closed surface is equal to Q free enclosed. ये तो सारी सिमेट्री है, सारी सिमेट्री है। क्यू चार्ज यहाँ रखा गया है सेंटर के ऊपर, तो किसी भी थीटा phy पर आप रहिए, आर पे, छोटे आर पे डिपेंड कर सकते हैं, लेकिन थीटा phy पे डिपेंड नहीं करेंगे। जैसा इधर वैसा इधर, वैसा इधर वैसा इधर, वैसा इधर वैसा उधर। तो पूरी सिमेट्री है यहाँ पे, spherical सिमेट्री है। इसलिए इस spherical surface पर भी जब आप करेंगे तो हर जगह डी और डी ए, सबसे पहले तो ये एक दूसरे के पैरेलल हैं, क्योंकि इसके कारण से electric field है, उस electric field के कारण से पोलराइजेशन है, तो सारा पोलराइजेशन जो है सो रेडियल डायरेक्शन में, सारा पोलराइजेशन जो है वो रेडियल डायरेक्शन में है। और इस पोलराइजेशन के कारण से जो चार्जेस वगैरह अपीयर करेंगे, जो भी बाउंड चार्ज, surface चार्ज जो भी अपीयर करेंगे, वो सब चार्जेस भी सिमेट्रिक होंगे और उनके कारण जो फील्ड होगा वो भी रेडियल होगा। इसलिए नेट फील्ड जो है वो रेडियल है। और ई रेडियल हो गया, पी रेडियल हो गया, तो डी भी रेडियल है। इसलिए ये जो डॉट प्रोडक्ट है इसमें, ये d into D A इसके बराबर है कॉस थीटा इज वन, और डी कांस्टेंट है, तो ये लेफ्ट हैंड साइड जो है वो इसके बराबर है ये, और इसमें से भी डी चूँकि हर जगह एक ही जितना रहने वाला है इस surface के ऊपर, यहाँ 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 जो भी डी है सभी जगह spherical सिमेट्री है, इसलिए ये है d into four pi into R square. ये कौन सा आर है? ये कौन सा आर है? ये, ये आर है, ये small r greater than capital R. तो हमने जिस पॉइंट पे डी निकालना था, यहाँ डी निकालना था या यहाँ डी निकालना था, उसकी दूरी जो है वो आर है। ये d into four pi r square इस क्लोज surface पे हमने इंटीग्रेट किया है। और राइट हैंड साइड क्या है? इनक्लोज्ड फ्री चार्ज, सिर्फ ये क्यू, इसमें अगर कोई बाउंड चार्ज आया है, वॉल्यूम चार्ज आया है, भूल जाइए। यहां कोई surface चार्ज आया है, बाउंड surface चार्ज आया है, भूल जाइए। सिर्फ और सिर्फ इस पूरे वॉल्यूम के अंदर में जो volume enclosed by this spherical surface है, उसके अंदर में फ्री चार्ज को केवल ढूंढना है और वो एक ही है, और इसलिए ये बराबर है क्यू।
राइट हैंड साइड जो है वो जस्ट क्यू है, ये वाला, और जो लेफ्ट हैंड साइड है वो ये वाला है। इसलिए डी बराबर Q divided by four pi small r square, ऐसा। और अगर आप r less than R capital R करें और आपका गॉसियन surface जो है वो यहाँ नहीं बन कर के और इस मटेरियल के अंदर से जा रहा होगा, हमें जो डी चाहिए वो यहाँ कहीं पर डी चाहिए, तो हम ऐसा एक spherical surface क्रिएट करते हैं और इस spherical surface पर इस गॉस लॉ को हम फिर से इस्तेमाल करते हैं। तो आप देखिए मेरे सारे आर्ग्यूमेंट्स अभी भी वैलिड हैं। इस क्यू के कारण से जो electric field बन रहा था ओरिजिनली वो spherical सिमेट्रिक था, और उस electric field के कारण से जो पोलराइजेशन पैदा होगा इस मटेरियल के अंदर में वो भी spherical सिमेट्रिक होगा। इसलिए इन सब जगहों पर, और हमें इंटरेस्ट इससे इस spherical surface के ऊपर है, तो इन सभी जगहों पे, इस spherical surface के सभी जगहों पे ये जो P है वो भी रेडियल है, और उसके कारण से कोई बाउंड चार्ज वगैरह आया होगा, कोई surface चार्ज आया होगा, वो भी spherically सिमेट्रिक होगा। जो आर्ग्यूमेंट मैंने वहाँ दिया था इसके लिए, वही आर्ग्यूमेंट हम यहाँ भी दे रहे हैं। और इसलिए जो अंत में D बनेगा which is epsilon naught capital E plus P, वो जो D बनेगा अंत में वो D अभी भी spherically सिमेट्रिक होगा, और इसलिए फिर से आप कहेंगे कि DA के साथ में उसका एंगल जो है वो ज़ीरो है, और इसलिए ये इसके बराबर है। और चूंकि D का वैल्यू यहाँ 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 सब जगह एक जैसा होना है, थीटा phy पर कुछ भी डिपेंड नहीं कर रहा है, इसलिए इसको इतना होना है। इसके अंदर भी फ्री चार्ज उतना ही है क्यू, तो फ्री चार्ज इनक्लोज अभी भी इतना ही है, डी बराबर अभी भी इतना होगा। अब epsilon naught E plus P से सोचिएगा तो जब बाहर में थे तो यहाँ पी ज़ीरो था, अभी पी पर आएंगे, जब ये पी पर आएंगे तो उसकी चर्चा करेंगे, अंदर में पी ज़ीरो नहीं है। लेकिन डी को अगर देखते हैं तो डी वैसा का वैसा है, डी बराबर Q by four pi R square, R distance पे, ये छोटा आर, इस डिस्टेंस पर डी जो है वो यही है। तो सभी जगह R greater than capital R और R smaller than capital R, सभी जगह पे डी जो है वो इतना ही है। और डी जब इतना है तो अब नेक्स्ट पर आ जाइए, ई पर आ जाइए। आर ग्रेटर देन आर में अगर ई देखते हैं, यहाँ अगर ई देखते हैं, यहाँ का डी पता हो गया और ई देखना है तो डी क्या होता है, epsilon naught E plus P.
और P बराबर जीरो है। अगर आपने यहाँ देखना है, इस जगह पे बाहर में देखना है, इस जो डायइलेक्ट्रिक स्फीयर है उस स्फीयर के बाहर में देखना है, मटेरियल नहीं है, मटेरियल नहीं है तो डायपोल मोमेंट कहाँ से आएंगे, डायपोल मोमेंट नहीं आएंगे तो पोलराइजेशन जीरो होगा, तो यहाँ पे P zero है, ये जीरो है, और इसलिए electric field जो है वो है D divided by epsilon naught, अर्थात Q divided by four pi epsilon naught small r square r cap. ये electric field बाहर में, और ठीक भी है क्योंकि इस Q के अलावा जो चार्जेस हैं वो कहीं से लाए तो है नहीं हमने, इस डायइलेक्ट्रिक का खुद का ही चार्ज इधर उधर बटा है, और वो इधर उधर बटा है तो वो spherically सिमेट्रिक है जैसे भी बटा होगा, तो इसलिए टोटल चार्ज चूँकि ज़ीरो ही है, बाहर से हमने डायइलेक्ट्रिक में चार्ज दिया नहीं है, ये क्यू चार्ज अलग से फ्री चार्ज है, उसका हिसाब हम कर ही रहे, तो उनके कारण से, बाउंड चार्जेस के कारण से कोई फील्ड नहीं है, और ये इतना फील्ड यहाँ पर है। और अगर हम आर लेस देन आर पे चलते हैं, आर लेस देन आर पे चलते हैं, तब फिर हम क्या कहेंगे, तब हम कहेंगे डी बराबर epsilon naught E plus P. ध्यान रखिएगा ये जो electric field लिख रहे हैं ये क्यू चार्ज के कारण electric field नहीं है, ये रिजल्टेंट electric field है। जब ये इक्वेशन लिखते हैं तो ये रिजल्टेंट electric field है और ये पोलराइजेशन है। तो ये, लेकिन अब ये देखिए इसकी ससेप्टिबिलिटी काई ई दी हुई है, तो ये भी एक Relation है जो यहाँ पे actual resultant electric field exist कर रहा है because of the free charge plus because of the bound charge, उसके साथ में इस पी का रिश्ता है epsilon naught chi E and E, ये, ये रिश्ता है। तो पी की जगह पर आप ऐसा लिख सकते हैं डी बराबर एप्सिलॉन नॉट ई और plus epsilon naught chi E and then this capital E, और आप इसको कॉमन ले लीजिए तो बच जाता है वन प्लस काई ई ये, और इसलिए ई वेक्टर जो है वो हो गया D divided by epsilon naught one plus chi E, ऐसा। और डी अपने को पता है, अंदर बाहर सब जगह डी एक ही है, डी जो है वो इतना है Q by four pi R square, अगर आप वेक्टर में लिखिए तो आर कैप। तो इसलिए ई जो है वो हो गया Q by four pi epsilon naught one plus chi E and then R square, ऐसा आर कैप।
तो आप यहाँ अंदर में जिस समय है, यहाँ electric field आपको चाहिए, तो केवल इस फ्री चार्ज का electric field नहीं है, फ्री चार्ज के electric field के अलावा इस पोलराइजेशन के कारण जो चार्जेस आए हैं वो भी यहाँ पे शामिल हैं, और इसलिए ये ऐसा। P बाहर में जीरो, P अगर देखते हैं R greater than capital R करेंगे तो जीरो, और अंदर में अगर देखते हैं तो P is epsilon naught chi E times E, और E अभी अभी हमने निकाला है तो ये हो गया हमको, इतने से इसको और मल्टीप्लाई कर दीजिए, एप्सिलॉन नॉट काई ई से मल्टीप्लाई कर दीजिए, Q divided by four pi epsilon naught और फिर वन प्लस काई ई और फिर आर स्क्वायर, एप्सिलॉन नॉट को काट डालिए, तो ये इतना P अंदर में। और अब बच गया रो बी, तो रो बी अगर आते हैं तो रो बी देख लीजिए क्या है, rho B is equal to minus divergence of P, और R greater than capital R के लिए तो ज़ीरो ही है, बाहर में तो बाउंड चार्ज होने का कोई मतलब ही नहीं है, डाइलेक्ट्रिक ही नहीं है तो बाउंड चार्ज कहाँ से आएंगे। और अंदर के लिए ये अब R less than R के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, और आपके पास में एक्सप्रेशन है P का, ये, ये एक्सप्रेशन है P का, और P vector है तो आप R cap भी लगा लीजिए यहाँ पे। और ये देखिए इसमें से ये है minus divergence of chi E और Q, और नीचे में फोर पाई और वन प्लस काई ई, ये तो कांस्टेंट है, ये एसेंशियली कांस्टेंट है, इसको मैं divergence के बाहर लिखूंगा, बल्कि अभी ही लिख सकते हैं। तो ये काई ई लिख लिया, Q लिख लिया, फोर पाई लिख लिया, वन प्लस काई ई लिख लिया, R cap by R square बच गया, divergence of R cap by R square. आपको याद है हमने इसकी भी चर्चा कभी कर रखी थी शुरू शुरू के अंदर में, divergence of R cap by R square की। अगर आप किसी पॉइंट चार्ज के लिए और किसी जगह पे electric field लिखते हैं तो वो electric field होता है Q divided by four pi epsilon naught R cap by R square, ये। और अगर आप divergence यहाँ ले लीजिए तो divergence ऑफ E बराबर Q by four pi epsilon naught और divergence of R cap by R square. और divergence ऑफ E जो है वो है रो बाई एप्सिलॉन नॉट, और यहाँ पे रो आप लिखेंगे तो होगा Q into delta function at origin, at origin.
ये ओरिजिन के ऊपर ब्लो करना है, बाकी सब जगह एक जैसा रहना है और इंटीग्रल करें तो बीच सब मिल करके वन होना है। ये तो इतना बराबर इतना, और यहाँ से आप लिख सकते हैं rho by epsilon naught, rho इतना है और बाई एप्सिलॉन नॉट ये है, तो Q by four pi epsilon naught divergence of r cap divided by r square is equal to q by epsilon naught delta cube r। और q से q को काटिए, एप्सिलॉन नॉट से एप्सिलॉन नॉट को काटिए, divergence of r cap by r square is equal to four pi उधर ले चलिए, four pi delta cube r Dirac delta function ये है। ये चीज उठा करके आप यहां रख दीजिए, कहां? यहां, और आपको वॉल्यूम charge density मिलेगी। और ये वॉल्यूम charge density जो आपको मिलने वाली है, ये आ, कितना चार्ज वहाँ पे बन रहा है उसको देखिए, ये फोर पाई फोर पाई से कटेगा, वो सब अलजेब्रा कर लीजिएगा। उतना चार्ज आपको डिराक डेल्टा फंक्शन के रूप में मिल रहा है, यानी वो भी पॉइंट चार्ज है, वो भी पॉइंट चार्ज है, क्यू के बराबर नहीं है, इस क्यू के बराबर नहीं है, माइनस क्यू नहीं है, उससे अलग है क्योंकि ये काई ई वगैरह आ गए हैं, लेकिन उतना ही है। तो चूंकि हमने ये अश्यूम करके चले हैं कि बस जस्ट एम्बेड किया है, पॉइंट चार्ज है और वहीं से डाइलेक्ट्रिक शुरू हो गया है, इसलिए वहीं पर वो बाउंड चार्ज दिखाया जा रहा है। आप जब रखेंगे वहाँ एक्चुअल मटेरियल, जो प्लस क्यू फ्री चार्ज रखना है तो किसी मटेरियल पर ही रखना है, तो वो थोड़ी जगह लेगा और उसके बाद डाइलेक्ट्रिक शुरू होंगे, तो वो जो जगह लेगा और जहाँ से डाइलेक्ट्रिक शुरू होगा वहाँ पे वो surface के ऊपर एक्चुअली ये चार्ज बटने वाला है। लेकिन हमने चूंकि उसके लिए स्कोप नहीं छोड़ा है, आइडियलाइजेशन कर दिया है, पॉइंट चार्ज क्यू है और तुरंत से डाइलेक्ट्रिक शुरू हो गया है, तो इसलिए वो जो बाउंड चार्ज है वो भी एक डिराक डेल्टा फंक्शन के रूप में मुझे मिल रहा है। और यहाँ जो surface है, इस surface के ऊपर फिर से आप कैलकुलेट कर सकते हैं उसी का नेगेटिव, क्योंकि टोटल चार्जेस के ऊपर ज़ीरो होना है। ये हमारा ये ये सारी चीज़ें इस तरह से इसमें से निकल करके आती हैं और इसी की चर्चा अगले लेक्चर में भी चलेगी इस डिस्प्लेसमेंट वेक्टर की, और देखेंगे हम कि क्या प्रॉपर्टीज़ हैं।